हेलो गुड मॉर्निंग जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. समय हो चला है झारखंड की खबरों को जानने का, झारखंड की खबरों से अपडेट होने का। तो चलिए जानते हैं आज की झारखंड की 25 मुख्य बड़ी खबरों को। सीएम चंपई सोरेन ने दी चेतावनी, जानबूझकर वन पट्टा के आवेदनों को रद्द करने पर होगी कार्रवाई। झारखंड के सीएम चंपई सोरेन ने कहा है कि अबुआ वीर अबुआ दिशोम अभियान को अधिकारी हल्के में नहीं लें। वन पट्टा के आवेदनों को जानबूझकर रद्द नहीं करें। वन पट्टा के लिए प्राप्त आवेदनों को जानबूझकर रद्द करने पर राज्य सरकार उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई करेगी। मजबूत इच्छा शक्ति से अपने दायित्वों का निर्वहन करें। वन अधिकार अधिनियम को सरल और पारदर्शी बनाकर झारखंड के वन क्षेत्र में रहने वाले आदिवासी मूलवासी सहित सभी वर्ग समुदाय के लोगों को ग्राम सभा के निर्णय के अनुसार सम्मान के साथ वन पट्टा दे। वे रांची के एटीआई सभागार में आयोजित कार्यशाला में अफसरों को संबोधित कर रहे थे। सीएम का निर्देश, 15 अगस्त तक इंटर सहायक आचार्य व 5 सितंबर तक स्नातक आचार्य की नियुक्ति। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कहा है कि आगामी 15 अगस्त 2024 तक इंटरमीडिएट स्तरीय प्रशिक्षित सहायक आचार्य के 11,000 पदों पर नियुक्ति और स्नातक स्तरीय प्रशिक्षित सहायक आचार्य के 15,000 पदों की बहाली आगामी 5 सितंबर 2024 तक हर हाल में हो या सुनिश्चित करे। शिक्षकों के रिक्त पदों को भरने के लिए राज्य सरकार प्रतिबद्ध है। यह निर्देश सीएम ने सोमवार को स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की बैठक में अफसरों को दी। मुख्यमंत्री ने कहा कि हमारी सरकार ने शिक्षक बहाली का जो लक्ष्य रखा है उसी अनुरूप कार्य प्रगति में तेजी लाते हुए लक्ष्य को हासिल करना है। इसके लिए शिक्षक बहाली की सभी प्रक्रियाओं को यथाशीघ्र पूरी कर ली जाए। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों से कहा है कि हमारी सरकार राज्य में शैक्षणिक व्यवस्थाओं को निरंतर मजबूत करने का कार्य कर रही है। स्कूलों के अद्यतन विद्यार्थियों को शिक्षकों की कमी की वजह से पठन पाठन में बाधा नहीं पहुंचे, यह हम सभी की नैतिक जिम्मेदारी है। इधर मुख्यमंत्री सोरेन ने निःशुल्क पाठ्यपुस्तक जो है पोशाक वितरण, मुख्यमंत्री विशेष छात्रवृत्ति योजना और साइकिल वितरण योजना की समीक्षा करते हुए अधिकारियों को निर्देश दिया है कि कक्षा 1 से 12वीं तक के विद्यार्थियों को समय पर पाठ्यपुस्तक उपलब्ध कराई जाए। खुलासा, झारखंड बिहार के 100 छात्रों को 5 मई से पहले ही मिल गया था नीट का पर्चा, यहां रटवाया उत्तर। बिहार ईओयू की टीम ने नीट पेपर लीक की जांच रिपोर्ट शिक्षा मंत्रालय को सौंप दिया है। इसमें ईओयू द्वारा खुलासा किया गया है कि 4 मई को बिहार झारखंड के 100 छात्रों को पेपर मिल गया था। इसके बाद पटना में खेमनीचक स्थित लर्न एंड प्ले स्कूल में बाईपास के पास एक होटल और झारखंड के कुछ शहरों में छात्रों को सवाल जवाब के साथ रटवाए थे। इसके बाद परीक्षा माफिया ने ही अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्रों तक भिजवाया था। बिहार ईओयू की टीम ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि पटना में जो जला हुआ बुकलेट मिला था, जिसकी बुकलेट संख्या 6136488 था, यह पेपर हजारीबाग के ओएसिस स्कूल का है। स्कूल के प्रिंसिपल ने यह बात कबूल किया है कि पेपर से छेड़छाड़ हुई है। हालांकि उन्होंने नीट पेपर लीक मामले में उनके स्कूल पर लगाए जा रहे आरोपों से साफ इनकार किया है। उनका कहना है कि ये आरोप पूरी तरह से गलत है। स्कूल में सभी नियमों का सख्ती से पालन किया गया है।
पाकुड़ और साहिबगंज से गुजर रहा मानसून, 26 को इन जिलों में भारी बारिश का अलर्ट। मानसून झारखंड के चाईबासा, पाकुड़ और साहिबगंज से गुजर रहा है। 26 जून को राज्य के उत्तर पूर्वी एवं दक्षिण पूर्वी भागों में भारी बारिश होगी। मौसम विभाग ने इन दोनों हिस्सों के लिए येलो अलर्ट जारी किया है और कुछ अन्य हिस्सों में तेज हवाओं के साथ बारिश एवं वज्रपात का ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया है। भारत मौसम विज्ञान विभाग रांची स्थित मौसम केंद्र के प्रमुख अभिषेक आनंद ने सोमवार को बताया है कि 26 जून को झारखंड में कहीं-कहीं तेज हवाओं के साथ वज्रपात हो सकता है। गरज के साथ बारिश भी होने की संभावना है। इस दौरान हवा की रफ्तार 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे रहने का अनुमान है। मौसम वैज्ञानिक के मुताबिक बुधवार को झारखंड के संताल परगना के देवघर, दुमका, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ और साहिबगंज के अलावा धनबाद एवं गिरिडीह जिले में कहीं-कहीं भारी बारिश हो सकती है। इसके अलावा पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां एवं सिमडेगा जिले में भी कुछ जगहों पर भारी वर्षा होने का अनुमान मौसम विभाग ने जताया है। इसके बाद 27 और 28 जून को भी झारखंड में कहीं-कहीं तेज हवाओं के साथ वज्रपात एवं वर्षा होने की संभावना है। मौसम वैज्ञानिक के मुताबिक अगले पाँच दिन तक झारखंड में अधिकतम तापमान में किसी बड़े बदलाव की संभावना नहीं है, जबकि आज 25 जून को कहीं-कहीं गरज के साथ 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलेंगी। कुछ जगहों पर वज्रपात भी हो सकती है, जिसको लेकर लोगों को सावधान रहने की सलाह दी गई है। झारखंड विधानसभा चुनाव को लेकर दिल्ली में कांग्रेस की बैठक, मल्लिकार्जुन खड़गे से मिला मंत्र। झारखंड में अगले चार महीने में होने जा रहे विधानसभा चुनाव को लेकर दिल्ली में सोमवार को मल्लिकार्जुन खड़गे की अध्यक्षता में कांग्रेस पार्टी की बैठक हुई। बैठक में राहुल गांधी, संगठन महासचिव के सी वेणुगोपाल और झारखंड प्रदेश प्रभारी गुलाम अहमद मीर सहित कई अन्य लोग शामिल हुए। मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा है कि कांग्रेस पार्टी झारखंड के जल, जंगल, जमीन व जनजाति समाज समेत सभी वर्गों के अधिकारों के प्रति पूर्णतः समर्पित है। बीजेपी ने षड्यंत्रकारी राजनीति कर झारखंड की अस्मिता का अपमान किया है। आने वाला विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस के एक एक कार्यकर्ता को जनता के बीच रहना है। सामाजिक न्याय व सहभागिता के लिए हम सब प्रतिबद्ध हैं। गौरतलब है कि हालिया संपन्न लोकसभा चुनाव के बाद अब बारी है प्रदेश में विधानसभा चुनाव की। कांग्रेस पार्टी ने सीट और वोट शेयरिंग हासिल करने के लिहाज से 2019 के मुकाबले बेहतर प्रदर्शन किया है। कांग्रेस ने इस बार दो संसदीय सीटों पर जीत हासिल की है। खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आप अभी तक news jharkhand चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। कल्पना सोरेन ने स्कूल का किया निरीक्षण, छात्राओं से मिली बेंगाबाद शिव मंदिर में की पूजा अर्चना। पूर्व CM hemant soren की पत्नी सह गांडे विधायक कल्पना मुर्मू सोरेन सोमवार को गिरिडीह के सीएम ऑफ एक्सीलेंस स्कूल पहुंची। यहां उन्होंने विद्यालय का निरीक्षण कर छात्राओं से मिली। उन्होंने स्कूल की शिक्षा की गुणवत्ता को परखने की कोशिश की। कहा कि सरकारी स्कूलों को उत्कृष्ट बनाना है, प्राइवेट स्कूलों से बेहतर बनाना है। गरीब बच्चों को भी शिक्षा के बेहतर अवसर प्रदान करने के लिए संवेदनशीलता चाहिए। अपने राज्य और राज्यवासियों के प्रति प्रेम चाहिए। उनकी खुशी में अपनी खुशी देखने की नीयत चाहिए। कहा कि हेमंत सोरेन ने प्रण लिया और झारखंड के सरकारी स्कूलों ने बेहतरीन कायाकल्प देखा। यह अभियान बहुत बड़ा है जिसे हमें मिलकर पूरा करना है।
बेहतर शिक्षा से ही झारखंड आगे बढ़ सकता है और बेहतर शिक्षा से ही झारखंड आगे बढ़ेगा भी। बाद में उन्होंने अपने विधानसभा क्षेत्र के बेंगाबाद प्रखंड के कई गांवों का दौरा कर लोगों से मिली। उन्होंने बेंगाबाद चौक स्थित शिव मंदिर में पूजा अर्चना की। इधर गिरिडीह में कांग्रेस जिला अध्यक्ष धनंजय सिंह ने कल्पना मुर्मू सोरेन से मिलकर जीत की बधाई दी। कहा कि यह जीत राज्य सरकार के विकास और केंद्र सरकार की नाकामियों के विरुद्ध यह जीत है और आने वाले विधानसभा चुनाव जो इस राज्य में होने वाली है, निश्चित रूप से गठबंधन की सरकार दोबारा बनेगी। जनजातीय और क्षेत्रीय भाषाओं के पाँच हजार उनचास शिक्षकों की नियुक्ति शीघ्र होगी, सीएम चंपई सोरेन। सीएम चंपई सोरेन ने सोमवार को घोषणा की है कि जनजातीय और क्षेत्रीय भाषाओं के पाँच हजार उनचास शिक्षकों की नियुक्ति शीघ्र होगी। इस बाबत सीएम ने अधिकारियों को निर्देश दिया है कि राज्य में प्राथमिक विद्यालयों में जनजातीय एवं क्षेत्रीय विषयों की पढ़ाई प्रारंभ हो सके, इसके लिए जनजातीय भाषा के पैंतीस सौ अड़तीस एवं क्षेत्रीय भाषाओं की आठ हजार चार सौ अठारह पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया शीघ्र पूरी करे। चंपई ने अधिकारियों को निर्देश दिया है कि पारित न्यायादेश के आलोक में अंतिम काउंसलिंग के आधार पर चयनित पंद्रह सौ ग्यारह प्रारंभिक शिक्षकों को जल्द नियुक्ति पत्र दी जाए। बैठक में मुख्यमंत्री ने अधिकारियों से कहा है कि राज्य के भीतर वैसे स्कूल जिसे कठिन भौगोलिक समस्याओं के कारण से बंद किया गया था, उन विद्यालयों को फिर से आरंभ करने के लिए विभाग द्वारा आवश्यक कार्य योजना बनाई जाए। बता दें कि सोमवार को सीएम चंपई सोरेन ने स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के अद्यतन कार्य प्रगति की समीक्षा की। गिरिडीह के बेंगाबाद में महिला से दिन दहाड़े अस्सी हजार की लूट। गिरिडीह के बेंगाबाद में अपराधियों ने दुस्साहस का परिचय देते हुए सोमवार को दिन दहाड़े एक महिला से अस्सी हजार रुपए लूट लिए। घटना बेंगाबाद हटिया रोड और एनएच एक सौ चौदह को जोड़ने वाले मुख्य मार्ग पर घटी। जानकारी के अनुसार धावाटांड़ निवासी नुसरत परवीन दोपहर में एसबीआई की बेंगाबाद शाखा से अस्सी हजार रुपए की निकासी कर अपने घर लौट रही थी। तभी बाइक पर सवार अपराधियों ने पैसे से भरा थैला छीन लिया और फरार हो गए। नुसरत ने बताया है कि वह बैंक से निकलकर जो सर्विस रोड होकर घर जाने के लिए एनएच पर मुड़ी रही थी कि मधुपुर तरफ से बाइक सवार दो युवक पहुंचे और पैसों से भरा थैला छीनकर गिरिडीह की तरफ भाग गए। बताते चले कि उसी स्थल से दो दिन पूर्व भी अपराधियों ने एक बाइक की चोरी कर ली थी। थाना प्रभारी जितेंद्र सिंह ने कहा कि पुलिस अपराधियों की तलाश के लिए सीसीटीवी फुटेज खंगाल रही है। झारखंड विधानसभा चुनाव की तैयारी में भाजपा लगाई कार्यक्रमों की झंडी। 20 जुलाई को होगी पार्टी की विस्तारित प्रदेश कार्य समिति की बैठक। झारखंड विधानसभा चुनाव को लेकर भारतीय जनता पार्टी ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। मिशन झारखंड को लेकर पार्टी ने 90 दिनों का विस्तृत कार्य योजना बनाई है, जिसके तहत 6 से 15 जुलाई तक प्रत्येक विधानसभा क्षेत्र में अभिनंदन विजय संकल्प सभा के जरिए न केवल चुनावी सभा होगी, साथ ही संगठनात्मक मजबूती के लिए कार्यकर्ताओं में जोश भरने का काम किया जाएगा। इसके लिए पार्टी ने प्रत्येक जो प्रमंडल में दो दो नेताओं को जिम्मेदारी सौंपी है। इस कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए प्रमंडलवार संयोजक बनाया गया है। पलामू में भानु प्रताप शाही, अशोक शर्मा, दक्षिणी छोटानागपुर में नवीन जायसवाल, समीर उरांव, उत्तरी छोटानागपुर में बिरंची नारायण, अपर्णा सेनगुप्ता, संथाल परगना में अनंत ओझा, लुइस मरांडी और कोल्हान प्रमंडल में गीता कोड़ा, दिनेश कुमार को संयोजक बनाया गया है। इस अभिनंदन विजय संकल्प सभा के बाद भारतीय जनता पार्टी की विस्तृत प्रदेश कार्य समिति की बैठक 20 जुलाई को बुलाई गई है, जो रांची के मोरहाबादी मैदान में होने की संभावना है। बिरसा हरित ग्राम योजना में कोताही बर्दाश्त नहीं, 30 जून तक पूरा करे लंबित काम। राजेश्वरी बी। मनरेगा आयुक्त राजेश्वरी बी ने सोमवार को सभी जिलों के परियोजना पदाधिकारियों के साथ मनरेगा अंतर्गत संचालित योजनाओं की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए समीक्षा की। उन्होंने कहा कि मनरेगा के तहत हो रहे कार्यों में किसी तरह की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। सभी जिलों के परियोजना पदाधिकारी कार्य में तेजी लाते हुए ससमय कार्यों को पूरा करे। सरकार ग्रामीणों को स्वावलंबन बनाने की दिशा में लगातार प्रयासरत है। मनरेगा आयुक्त ने बिरसा हरित ग्राम योजना की धीमी गति पर कड़ी नाराजगी जताई। इस दौरान उन्होंने स्पष्ट कहा है कि बिरसा हरित ग्राम योजना के तहत गड्ढा खोदने का कार्य 30 जून तक पूर्ण करे। कार्य में किसी भी प्रकार की लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। बिरसा हरित ग्राम के तहत जो भी लक्ष्य मिले हैं वे ससमय पूर्ण हो, इसे सुनिश्चित करें। लातेहार पुलिस को नक्सलियों के खिलाफ बड़ी सफलता, हथियार के साथ टीएसपीसी के साथ उग्रवादी गिरफ्तार। झारखंड की लातेहार पुलिस ने नक्सलियों के खिलाफ बड़ी सफलता हासिल की है। नक्सली संगठन तृतीय सम्मेलन प्रस्तुति कमेटी टीएसपीसी के साथ उग्रवादियों को हथियार के साथ गिरफ्तार किया गया है। लातेहार पुलिस ने सोमवार को उन्हें जेल भेज दिया। पुलिस अधीक्षक अंजनी अंजन ने अपने कार्यालय में प्रेस वार्ता आयोजित कर ये जानकारी दी। लातेहार एसपी ने बताया कि गिरफ्तार उग्रवादियों में दीपक उरांव, इस्लाम अंसारी उर्फ रवि, रुपेश कुमार, सुजीत कुमार उर्फ सुजू, जो है रितेश कुमार रवि, संजय भुइयां व अजय सिंह शामिल हैं। सभी की गिरफ्तारी सदर थाना क्षेत्र की ईचाबार गांव से रविवार को हुई है। गिरफ्तार उग्रवादियों के पास से दो जो है लोडेड देसी रिवॉल्वर, एक लोडेड देसी कट्टा, 315 बोर की चार गोलियां, चार मोबाइल, पाँच हजार रुपए कैश, टीएसपीसी के तीन पर्चे व तीन मोटरसाइकिल समेत अन्य सामान बरामद किए गए हैं। लातेहार के एसपी ने पत्रकारों को जानकारी दी है कि दीपक उरांव व इस्लाम अंसारी जेल से छूटने के बाद इस क्षेत्र में टीएसपीसी उग्रवादी संगठन को मजबूत करने के लिए कुछ युवकों के साथ गिरोह बनाकर जो है ज्ञानचंद पांडे, टुन्नू सिंह व गोविंद साव समेत कई जो है ईटा भट्टा मालिकों को फोन कर लेबी की मांग करते थे। लोहरदगा में रफ्तार का कहर, सड़क हादसे में दो दोस्तों की मौत। लोहरदगा जिले में फिर एक बार रफ्तार का कहर देखने को मिला है। इस सड़क दुर्घटना में दो युवकों की मौके पर ही मौत हो गई। ये हादसा लोहरदगा शहरी क्षेत्र की है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि यह घटना डीसी कार्यालय रोड की है, जहां पर अज्ञात वाहन ने स्कूटी सवार दोनों युवकों को अपनी चपेट में ले लिया, जिससे दोनों युवकों की दर्दनाक मौत हो गई। लोहरदगा में सड़क दुर्घटना में दो युवकों की मौत हो गई है। ये घटना लोहरदगा शहरी क्षेत्र के कचहरी रोड की है। सूचना मिलने के बाद सदर थाना के पुलिस के द्वारा शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए लोहरदगा सदर अस्पताल भेज दिया गया। मृतकों की पहचान गुमला जिला के घाघरा निवासी तीजू उरांव के पुत्र विजय उरांव और गुमला जिला के बिसुनपुर निवासी जो है संजीवन उरांव के रूप में हुई है। ये दोनों जो है बलदेव साहू महाविद्यालय के छात्र थे। दोनों ने इस बार इंटर की परीक्षा उत्तीर्ण की है। प्रत्यक्षदर्शियों के मुताबिक सोमवार को दोनों स्कूटी से डीसी कार्यालय की ओर जा रहे थे। इसी बीच किसी अज्ञात वाहन ने दोनों को अपनी चपेट में ले लिया।
घायल जवान नित्यानंद की इलाज के दौरान मौत, बोकारो डीएसपी समेत कई जवानों ने उन्हें श्रद्धांजलि देकर दी अंतिम सलामी। लोकसभा चुनाव के बाद मतगणना के दौरान पलामू पुलिस लाइन में झारखंड पुलिस के जवान नित्यानंद महतो के ऊपर अचानक पेड़ गिर जाने से उन्हें हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया था। रविवार की रात घायल जवान की इलाज के दौरान मौत हो गई। घटना के बाद परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। पलामू पुलिस एसोसिएशन द्वारा सोमवार को उनके पार्थिव शरीर को लेकर बरमसिया ओपी क्षेत्र के पैतृक गांव उदयपुर पहुंचा। बोकारो डीएसपी आशीष कुमार महली समेत झारखंड पुलिस के जवानों ने उनके पैतृक गांव में जाकर पार्थिव शरीर को श्रद्धांजलि देकर अंतिम सलामी दी। इसके बाद अंतिम संस्कार के लिए पार्थिव शरीर नदी ले गए। वही पार्थिव शरीर पैतृक गांव पहुंचते ही पूरे क्षेत्र में सन्नाटा छा गई। जेपी नड्डा राज्यसभा में सदन के नेता बनाए गए। शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान की शपथ के दौरान विपक्ष ने लगाए नारे। अठारहवीं लोकसभा सत्र के पहले दिन दो सांसदों ने शपथ ली। सबसे पहले प्रधानमंत्री मोदी और आखिर में मध्य प्रदेश के ज्ञानेश्वर पाटिल ने शपथ ली। आज मंगलवार को 270 सांसद शपथ लेंगे। लोकसभा स्पीकर कैंडिडेट का नाम भी आज सामने आ सकता है। लोकसभा सत्र का पहला दिन सोमवार को विपक्ष के नाम रहा। सत्र शुरू होने से पहले और शुरू होने के बाद विपक्षी सांसदों ने जो है संसद के बाहर हाथ में संविधान की कॉपी लेकर सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया। विपक्ष का आरोप है कि सरकार ने प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति में नियमों की अनदेखी की। यह प्रदर्शन संसद के अंदर भी देखने को मिला। जब सांसदों की शपथ शुरू हुई तो सबसे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है पोडियम पर आए। राहुल गांधी समेत विपक्ष के कई सांसदों ने संविधान की कॉपी पीएम की तरफ दिखाई। विरोध यहीं खत्म नहीं हुआ। नीट यूजी परीक्षा में गड़बड़ियों के बीच जब शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान शपथ लेने मंच की ओर बढ़े तो विपक्ष की ओर से होर्डिंग शुरू हो गई। नीट नीट सेम सेम। हालांकि धर्मेंद्र प्रधान का कोई रिएक्शन नहीं दिखा। रांची में बच्ची से गैंगरेप की वारदात के खिलाफ आजसू का आक्रोश मार्च, कहा नाकाम है सरकार। आजसू पार्टी रांची महानगर ने ओरमांझी में 12 वर्षीय बच्ची के साथ हुए सामूहिक दुष्कर्म और सरकार की नाकामी, प्रशासन की विफलता के विरोध में रांची यूनिवर्सिटी गेट से फिरालाल चौक तक आक्रोश कैंडल मार्च निकाला, जिसमें सैकड़ों की संख्या में लोग शामिल हुए। कैंडल मार्च का नेतृत्व आजसू पार्टी केंद्रीय सचिव शाह रांची महानगर प्रभारी जितेंद्र सिंह ने किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि हम सभी को जो है पीड़ित बच्ची एवं उनके परिवार के प्रति गहरी सहानुभूति है एवं आजसू पार्टी के द्वारा उन्हें हर संभव सहायता दी जाएगी। जितेंद्र सिंह ने कहा कि पीड़ित बच्ची के साथ जघन्य अपराध हुआ है और सरकार एवं प्रशासन से मांग करते हैं कि न्यायोचित कार्रवाई करते हुए अपराधी को सजा, पीड़ित एवं उसके परिवार को समुचित सुरक्षा, उचित मुआवजा अविलंब जो है प्रदान की जाए। आजसू पार्टी न्याय की मांग करती है। न्याय नहीं मिलने पर आजसू पार्टी चरणबद्ध उग्र आंदोलन को बाध्य होगी।
झारखंड हाईकोर्ट को अधिवक्ता ने बताया, झारखंड में एक दर्जन संवैधानिक संस्थानों में नियुक्ति जल्द, चंपई सोरेन सरकार ने हाईकोर्ट को दिया भरोसा। झारखंड हाईकोर्ट ने राज्य सूचना आयोग में अध्यक्ष और सदस्य के रिक्त पदों पर नियुक्ति न किए जाने से संबंधित अवमानना याचिका पर सोमवार को सुनवाई की। इस दौरान राज्य सरकार की ओर से महाधिवक्ता राजीव रंजन ने कोर्ट को बताया है कि लोकसभा चुनाव को लेकर झारखंड में लागू आदर्श आचार संहिता खत्म हो चुकी है। राज्य सूचना आयुक्त, लोकायुक्त आदि के नियुक्ति का मामला कैबिनेट के पास विचाराधीन है। नियुक्ति प्रक्रिया जल्द पूरी कर ली जाएगी। इस पर कोर्ट ने मामले की सुनवाई एक जुलाई निर्धारित की है। कोर्ट ने अगली सुनवाई के दौरान इस संबंध में अद्यतन रिपोर्ट पेश करने का निर्देश दिया है। लोहरदगा सांसद सुखदेव भगत ने मां सरना को साक्षी मानकर ली शपथ, उठाई धर्मकोड की मांग। झारखंड के लोहरदगा संसदीय सीट से सांसद चुने गए कांग्रेस के सुखदेव भगत ने संसद सत्र के पहले दिन अनोखे अंदाज में शपथ ली। सुखदेव भगत ने ईश्वर कहने की जगह सरना का नाम लेकर पद एवं गोपनीयता की शपथ ली। गौरतलब है कि सुखदेव भगत ने चुनाव में वादा किया था कि वे संसद सत्र के पहले दिन ही सरना धर्म कोड की मांग को लेकर आवाज बुलंद करेंगे। गौरतलब है कि संसद सत्र के पहले दिन सुखदेव भगत सरना धर्म कोड की मांग वाला जो है प्ले कार्ड लेकर संसद भवन पहुंचे थे। उन्होंने प्ले कार्ड लेकर धरना भी दिया और कहा है कि सरकार को इसे अविलंब लागू करना चाहिए। दरअसल आदिवासी समुदाय चाहता है कि केंद्र सरकार विभिन्न दस्तावेजों में उन्हें भी अपना धर्म अंकित करने का कॉलम दे, जिसमें सरना धर्म का उल्लेख किया गया हो। गिरिडीह के डुमरी में सड़क हादसे में साली की मौत, जीजा घायल। गिरिडीह के डुमरी के कुलगो एनएच उन्नीस पर सड़क हादसे में एक कॉलेज की छात्रा की मौत हो गई। वहीं एक व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गया है। घटना डुमरी थाना क्षेत्र की है। बताया जाता है कि मृतका ममता कुमारी अपने जीजा जी के साथ डुमरी से सोना पहाड़ी बाइक से जा रही थी, तभी पीछे से आ रहे किसी वाहन ने बाइक में जोरदार टक्कर मार दी, जिससे जो है बाइक पर सवार छात्रा की घटनास्थल पर ही मौत हो गई, जबकि बाइक चालक वीरेंद्र साहब गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसे इलाज के लिए रेफरल अस्पताल लाया गया, जहां प्राथमिक उपचार के बाद बेहतर इलाज के लिए धनबाद रेफर कर दिया गया। राहगीरों से लूटपाट करने वाले तीन अपराधी गिरफ्तार, छिनतई के दो आरोपियों को भेजा जेल। जमशेदपुर पुलिस ने हथियार का भय दिखाकर राहगीरों से लूटपाट करने वाले गिरोह का भांडाफोड़ किया है। दो अलग अलग थाना क्षेत्रों में हुए लूट के मामले में पुलिस ने तीनों आरोपियों को गिरफ्तार किया है। बता दें कि इनके द्वारा एमजीएम थाना तथा बिरसानगर थाना क्षेत्र में हथियार के बल पर राहगीरों से लूट किया जा रहा था। पुलिस ने अनुसंधान के क्रम में इस मामले में हर्ष ओम शर्मा, राहुल कुमार यादव तथा अरुण उदय महतो को गिरफ्तार किया है। इनके पास से पुलिस ने घटना में प्रयुक्त बाइक, दो हजार नगद, तीन मोबाइल समेत कई सामान बरामद किया है। फिलहाल पुलिस ने तीनों को न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। गिरिडीह सदर अस्पताल के संविदा कर्मियों ने आउटसोर्स एजेंसी के खिलाफ किया प्रदर्शन।
गिरिडीह सदर अस्पताल में आउटसोर्सिंग कंपनी में कार्यरत स्वास्थ्यकर्मी और सफाई कर्मियों ने एजेंसी के खिलाफ सोमवार को जुलूस निकाला और प्रदर्शन किया। जुलूस और प्रदर्शन में इस दौरान कर्मचारी नेता अशोक सिंह नयन, रघुनंदन विश्वकर्मा समेत कई जो है सफाई और स्वास्थ्यकर्मी शामिल हुए। आउटसोर्सिंग कंपनी बालाजी के खिलाफ कर्मियों ने इस दौरान वेतन भुगतान नहीं करने और पीएफ में गड़बड़ी का आरोप लगाते हुए जमकर नारेबाजी किया। कर्मचारी नेताओं ने सिविल सर्जन के खिलाफ भी जमकर नारेबाजी की और कहा कि सिविल सर्जन के इशारे पर आउटसोर्सिंग कंपनी सारा खेल कर रही है। शहर में प्रदर्शन के बाद जुलूस वापस सदर अस्पताल पहुंचकर खत्म हुआ। प्रतिबंधित मांस काटने के बाद विवाद की राज्यपाल से शिकायत। भाजपा ने राज्यपाल के सामने रखी छह मांग, कहा आंतरिक सुरक्षा का मामला। पाकुड़ जिला के गोपीनाथपुर में प्रतिबंधित मांस के मामले में सोमवार को भारतीय जनता पार्टी का एक प्रतिनिधिमंडल नेता प्रतिपक्ष की अगुवाई में राज्यपाल से मिला। भाजपा नेताओं ने राज्यपाल के सामने ग्रामीणों की सुरक्षा का मामला उठाया और सख्त कार्रवाई की मांग की। राजभवन पहुंचकर पाकुड़ जिला के गोपीनाथपुर गांव में हुए दो समुदायों के बीच झड़प मामले को लेकर ज्ञापन महामहिम राज्यपाल को सौंपा गया। प्रतिनिधिमंडल में विधायक सारठ रणधीर सिंह, विधायक भवनाथपुर भानु प्रताप शाही, विधायक गोड्डा अमित कुमार मंडल, विधायक हटिया नवीन जायसवाल उपस्थित रहे। संविधान के प्रति लेकर घूम रहे राहुल गांधी, इमरजेंसी के लिए देश से माफी मांगे बाबूलाल मरांडी। प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने सोमवार को पार्टी मुख्यालय में विपक्ष के संविधान और आरक्षण को नुकसान पहुंचाने के आरोपों पर पलटवार किया है। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि संविधान के प्रति लेकर घूमने वाले राहुल गांधी पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी द्वारा देश में लगाई गई इमरजेंसी के लिए माफी मांगे, जब उनकी दादी ने मीडिया पर प्रतिबंध लगा दिया था, संविधान को कुचल दिया था, किसी को कोई स्वतंत्रता नहीं थी। जिन नेताओं ने इमरजेंसी के खिलाफ आवाज उठाई उनको जेल में डाल दिया। बाबूलाल मरांडी ने कहा कि 25 जून को सारा देश काला दिवस के रूप में मनाता है। हमारी पार्टी ने भी तय किया है कि झारखंड के सभी जिला मुख्यालयों में काला दिवस मनाया जाएगा। इमरजेंसी में संविधान को कुचलने की निंदा की जाएगी। रांची में भारी मात्रा में डोडा बरामद, एक गिरफ्तार। नामकुम थाना पुलिस ने भारी मात्रा में नशीला पदार्थ डोडा बरामद किया है। साथ ही मामले में नामकुम थाना के नचल दाग निवासी रामविलास पासवान को गिरफ्तार किया गया है। पुलिस ने इनके पास से 25 बोरा डोडा, जिसका वजन 700 किलो है, साथ ही दो लाख पचास हजार नकदी, एक पिकअप वैन और दो मोबाइल फोन बरामद किया गया है। नदी में डूबने से युवक की मौत। कपाली में नहाने के दौरान कदमा के युवक की डूबने से मौत। सरायकेला खरसावां जिले के कपाली ओपी अंतर्गत स्वर्णरेखा नदी के गौरी घाट में नहाने के क्रम में कदमा भाटिया बस्ती निवासी 26 वर्षीय युवक सुमित दास की डूबने से मौत हो गई। सुमित रविवार शाम अपने दो दोस्तों के साथ कपाली घाट पहुंचा था। यहां घाट के किनारे सभी ने शराब पी और फिर नदी में नहाने के लिए उतरे। नहाने के क्रम में सुमित गहरे पानी में डूब गया। साथियों ने इसकी सूचना पुलिस को दी, जिसके बाद स्थानीय गोताखोरों की मदद से सुमित की तलाश शुरू की गई और सुमित का कोई पता नहीं चल पाया। इधर सोमवार सुबह गोताखोरों ने सुमित का शव खोज निकाला। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। बता दें कि कपाली क्षेत्र में डूबने से मौत के कई मामले सामने आ रहे हैं। बीते दिनों ही कपाली के जो है डोंगा घाट में डूबने से मानकों की एक नाबालिग की मौत हो गई थी। युवक नदी किनारे पार्टी करते हैं और फिर नहाने के लिए नदी में उतर जाते हैं, जिससे उनकी डूबने से मौत हो जाती है। गिरिडीह में दिन दहाड़े जेवर व्यवसायी से अपराधियों ने ले ली सोने की अंगूठियां, सीसीटीवी फुटेज खंगाल रही पुलिस। झारखंड के गिरिडीह नगर थाना क्षेत्र के स्टेशन रोड बभनटोली में सोमवार के दोपहर में दो बदमाशों ने पिस्टल के बल पर एक जेवर व्यवसायी से सोने की तीन अंगूठियां छीन ली। इसकी खबर पुलिस को दी गई। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और पूरे मामले की जानकारी ली। पारा व गैर पारा शिक्षकों की काउंसलिंग में आ रही परेशानी, शिक्षा विभाग के पत्र से अभ्यर्थी नाराज। झारखंड में पारा गैर पारा शिक्षकों को अस्थायी करने की प्रक्रिया एक बार फिर शुरू कर दी गई है। हाईकोर्ट के आदेश पर झारखंड सरकार ने 2015 में जारी विज्ञापन के आधार पर रिक्त पदों को भरने के लिए काउंसलिंग की प्रक्रिया शुरू कर दी है, लेकिन इसमें अभी भी पेच फंसा हुआ है। शिक्षा विभाग की ओर से सभी डीईओ को जारी पत्र के अनुसार काउंसलिंग में प्राप्त अंकों का कट ऑफ 2019 के आधार पर रखा गया है। पारा शिक्षक इसे हाईकोर्ट के आदेश की अवहेलना मानते हुए एक बार फिर हाईकोर्ट जाने की तैयारी कर रहे हैं। पारा शिक्षक संघ के नेता प्रमोद कुमार का कहना है कि अगर शिक्षा विभाग हाईकोर्ट के फैसले के अनुरूप काउंसलिंग की प्रक्रिया पूरी नहीं करता तो कोर्ट जाना मजबूरी होगी। इधर पारा गैर पारा शिक्षकों की काउंसलिंग के लिए आवेदन देना होगा, जिसकी प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। जिला स्तर पर जो जिला शिक्षा अधीक्षक कार्यालय के माध्यम से 22 जुलाई तक आवेदन जमा किए जाएंगे। इसके बाद 31 जुलाई तक काउंसलिंग की सूची जारी कर दी जाएगी। काउंसलिंग की संभावित तिथि 1 अगस्त है। काउंसलिंग के बाद 7 अगस्त को अंतिम चयन सूची जारी कर दी जाएगी। जिला स्तर पर इंटर स्तरीय पारा व गैर पारा तथा स्नातक स्तर जो है कोटिवार व विषयवार पारा व गैर पारा पदों पर नियुक्ति की जाएगी। बोकारो में सड़क हादसा, टेम्पो पलटने से युवक की मौत, ड्राइवर हुआ फरार। बोकारो जिला अंतर्गत बेरमो थाना क्षेत्र के रामविलास प्लस टू स्कूल के सामने फुसरो कथारा मुख्य मार्ग में टेम्पो पलटने से टेम्पो में दबकर नावाडीह प्रखंड के आहारडी निवासी 35 वर्षीय शिवनंदन साहू उर्फ डालो साहू की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। घटना की जानकारी तत्काल बेरमो थाना पुलिस प्रशासन को दी गई। सूचना मिलते ही बेरमो पुलिस प्रशासन घटनास्थल पर पहुंची, जहां आवश्यक कार्रवाई के बाद शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया। मतदाता सूची पुनरीक्षण कार्य में सहयोग करे राजनीतिक दल, किया मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने अनुरोध। राज्य के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने झारखंड के सभी राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों से मतदाता सूची के विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम में सहयोग करने की अपील की। आगामी विधानसभा चुनाव को देखते हुए निर्वाचन आयोग ने मतदाता सूची पुनरीक्षण का कार्य अगस्त तक पूरा करने का निर्देश दिया है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने विधानसभा चुनाव एवं मतदाता पुनरीक्षण संबंधित गतिविधियों में राजनीतिक दलों की भूमिका सुनिश्चित करने को कहा। के रवि कुमार ने कहा कि लोकसभा चुनाव के दौरान आदर्श आचार संहिता के मामलों में पहले से कमी आई है। राजनीतिक दल अपने जो कार्यकर्ताओं के बीच इसके नियमों का उचित प्रचार प्रसार करे। उन्होंने कहा है कि राज्य भर में मतदाता सूची का सेकेंड जो है स्पेशल संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम चला जा रहा है। इसमें बीएलओ घर घर जाकर मतदाता सूची के पुनरीक्षण कर रहे हैं। ऐसे में राजनीतिक दलों से अपेक्षा है कि मतदाता सूची के पुनरीक्षण कार्य में सहयोग करें। तो ये थी आज की झारखंड की टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह से झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल NEWS JHARKHAND चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो अभी के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट खबरों के साथ। धन्यवाद।